Realme UI 3.0 versus Realme UI 2.0 side by side full detail comparison करने वाला हूँ और ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा लॉन्गर होगा क्योंकि हर एक चीज़ मैं आपके साथ यहाँ पे शेयर करने वाला हूँ। इसी टाइप का सेम वीडियो मैंने टू डेज पहले दिया था, लेकिन वहाँ पे मैंने कई सारे स्क्रीनशॉट के थ्रू आपको कंपेयर करके दिखाया था, बट दोनों के अंदर यहाँ पे डले हुए अपने अपने ओएस और सब कुछ यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ। ये है मेरे पास जी टी नियो टू, जिसका आज ही ट्रायल का update आया था, जो कि मैंने update करके आपको review दे दिया है। और इसका जो फर्स्ट update आया था वो स्किप हो गया था, मैं नहीं देख पाया बिजी होने की वजह से, जिसकी वजह से ये 2.0 पे रन कर रहा है। बट अभी फ़िलहाल इसका सेकंड बैच ओपन हो गया है और मैंने यहाँ पे सबमिट कर दिया है, लेकिन ये कभी भी मुझे update मिल सकता है और ये भी स्विच कर जाएगा हमारे जो ट्रायल वाले 3.0 के ऊपर। लेकिन उससे पहले सोचा कि क्यों ना एक फुल डिटेल वीडियो आपको प्रोवाइड कर दूं कि 2.0 में कैसा था और 3.0 के अंदर कैसा हो जाएगा, हर एक चीज़ के बारे में आपको पता चलेगा। वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और लॉन्गर होने वाली है, तो भाई कुर्सी की पेटी बांध लेना, कहीं बोर मत होना और भाई पॉपकॉर्न लेके बैठ जाना, क्योंकि ये मूवी मज़ेदार होने वाली है अगर आप 3.0 का वेट कर रहे हो यूज करने का। तो सबसे पहले कंपेयर करेंगे दोनों के अपडेटर से। आप देख पाओगे दोनों के अपडेटर में काफ़ी बदलाव आ चुका है। सबसे ऊपर सॉफ्टवेयर update है, जबकि यहाँ पे गायब हो चुका है। थ्री काफ़ी बड़ा और ग्रेडियंट कर दिया गया है, जबकि यहाँ पे आपको ओल्ड देखने को मिलता है। वर्जन अप टू डेट लिखा हुआ मिल जाता है, यहाँ पे जो वर्जन है उसका डिटेल यहाँ पे देखने को मिलेगा। और यहाँ पे आप देख सकते हो ट्रायल के रूप में भी है, फाइनल स्टेबल नहीं है इसलिए ट्रायल का साइन लगा हुआ है। थ्री पॉइंट ओ Android 12 और जो वर्जन है वो जो कि आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। बाकी इसका फुल चेंज लॉग इसके नीचे की ओर देखने को मिलता है। और यहाँ पे अबाउट के वर्जन पे टैप करने के बाद एक पॉपअप विंडो निकल के आता है, जहाँ पे सारी चीज़ें मेंशन की गई है, यानी चेंज लॉग जो कि हमें यहाँ पे नीचे देखने को मिलता था। तो इसे एक अलग विंडो दे दिया गया है जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा सही लगता है। और यहाँ पे सेटिंग का आइकन दिखाई देता है, जहाँ पे ट्रायल वगैरह अगर नेक्स्ट टाइम आएगा तो वो हम सेलेक्ट कर सकते हैं। वाईफाई वगैरह, ऑटो वगैरह यहाँ पे देखने को मिलता है। और यहाँ पे ऑटो update और ट्रायल वर्जन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो दोनों के अपडेटर में काफ़ी कुछ चेंज किया गया है। और अगर लुक की बात करें ना तो भाई ये जो 3.0 है ना, ये मुझे थोड़ा ज़्यादा बेटर लगा है और ज़्यादा कूल देखने में लगता है, जबकि ये काफ़ी टाइम से हम यूज कर रहे हैं तो ये भी अच्छा है, लेकिन अपग्रेड जो हुआ है वो काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है। वहीं पे अगर अबाउट पेज की बात करें, जो कि हमारा डिवाइस अबाउट है, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, इसमें भी काफ़ी कुछ बदल दिया गया है। काफ़ी टाइम से सेम टाइप का देखने को मिल रहा था, बट अब यहाँ पे टाइल्स आ चुके हैं और आप देख सकते हो ऊपर लिखा हुआ आ रहा है अप टू डेट update हो चुका है। और यहाँ पे डिवाइस नेम और स्टोरेज जो कि लिंक हो चुका है हमारे स्टोरेज से, और सब कुछ कैलकुलेट करके दिखाता है कि कितने वीडियो है, कितना फाइल है, बाकी अदर चीज़ें। और यहाँ से आप क्लीन भी कर सकते हो, जबकि यहाँ पे बिल्कुल ही सिंपल टाइप का आपको देखने को मिलता है। तो दोनों अलग अलग जगह पे काफ़ी अच्छा है, लेकिन अगर अपग्रेड की बात करें ना तो काफ़ी अच्छा अपग्रेड हुआ है Ui के अंदर।
जो कि मुझे पसंद आया। उसके बाद आप देखोगे सेटिंग का पूरा का पूरा लुक, ये थोड़ा ऑक्सीजन ओएस टाइप का दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे साइन वगैरह, और यहाँ पे कुछ इस तरीके से हमें ओल्ड दिखाई देता था, जो कि मी ui 11 टाइप का हम कह सकते हैं थोड़ा बहुत है। अब यहाँ पे आपको दिखाई देता है रियलमी लैब, और यहाँ पे भी रियलमी लैब है जिसका लुक काफ़ी हद तक सिमिलर देखने को मिलता है। डुअल मोड ऑडियो अभी डिसेबल दिखाई दे रहा है। उसके बाद यहाँ पे डीसी डिमिंग है, और यहाँ पे भी डीसी डिमिंग हमें देखने को मिलता है जो कि सेम है। और यहाँ पे स्लीप कैप्सूल का ऑप्शन दिया गया है जो कि इसमें भी है, जिसमें कुछ खास बदलाव नहीं है। और यहाँ पे एक आपको स्मूथ स्क्रॉलिंग का ऑप्शन दिखाई देता है जो कि हमारे इस जीटी के अंदर नहीं है। तो ये फीचर्स मिसिंग नहीं है, ये शुरू से गायब था। तो एक दो फीचर्स डिवाइस चेंज होने की वजह से ऊपर नीचे होते हैं, जो कि मैं बताते चलूँगा, उसके लिए कन्फ्यूज मत होना। अब यहाँ पे हमारा सेकंड नंबर पे आता है, थर्ड नंबर पे यूजर एंड अकाउंट, और यहाँ पे ये काफ़ी ऊपर चला गया है जो कि है टैब क्लाउड के ऊपर है। तो कई सारे सेटिंग को ऊपर एंड नीचे किया गया है, तो उससे रिलेटेड टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे आपको देखने को मिलता है सिस्टम सेटिंग, जहाँ पे नेविगेशन बार वगैरह हमें नज़र आता है। और इसके हम नेविगेशन बार की बात करें तो वह है हमारा कन्वर्सेशन टूल, जहाँ पे आप देख सकते हो नेविगेशन बार है, यहाँ पे सिस्टम नेविगेशन है, जिस पर टैप करने पे हमारा नेविगेशन देखने को मिलता है। तो कई सारे सेटिंग आगे पीछे हुए हैं जो कि मैं आपको दिखाने वाला हूँ। और इसका प्रीव्यू देख सकते हो किस तरीके से चेंज है, और यहाँ पे कुछ इस तरीके से हमें प्रीव्यू देखने को मिलता था। और वहीं पे 100 मोड देखने को मिलता था, लेकिन अब 100 बिल्कुल ही अलग कर दिया गया है 3.0 के अंदर। बाकी यहाँ पे ट्यूटोरियल अलग से दिया गया है, जबकि यहाँ पे हमें सब कुछ सेम टू सेम देखने को मिल जाता है एक ही पेज के अंदर। यहाँ पे स्विच का ऑप्शन है और बाकी अदर वाइब्रेट वगैरह का और हाइड करने का। और यहाँ पे भी ट्यूटोरियल दिया गया है, लेकिन इसका जो लुक है वो थोड़ा सा ऑप्टिमाइज हो चुका है, जो कि आप देख सकते हो दोनों का। तो ये थोड़ा ज़्यादा क्लीन देखने को मिल रहा है और ये थोड़ा ओल्ड टाइप का दिखाई दे रहा है, क्योंकि रियली में ये ओल्ड हो चुका है इसके आने के बाद। अगर दोनों के डिजिटल वैल्यूइंग की बात करें तो Android 12 और 3.0 के update के बाद ये काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो चुका है, जो कि आप देख सकते हो काफ़ी बड़ा फॉन्ट में दिखाई दे रहा है और सब कुछ यहाँ पे बड़ा बड़ा दिखाई देता है, जबकि थोड़ा सा ठीक सा देखने को मिलता है। तो इसका जो लुक है वो सिंपल सा और अच्छा दिखाई दे रहा है, और ये बड़े फॉन्ट होने की वजह से मुझे थोड़ा सा ऑड सा लगा है। बट इसके बारे में आपका क्या ख्याल है आप कमेंट जरूर करना। अगर दोनों फ़ोन के हम बात करें Battery प्रोफाइल की, तो दोनों में ह्यूज चेंज आपको देखने को मिलता है। जैसे कि ये बिल्कुल ही सिंपल सा था, बट यहाँ पे ग्राफ दे दिया गया है जो कि काफ़ी अच्छा लगता है। और यहाँ पे जो कुछ भी डिटेल है ना वो सब कुछ आपको यहाँ पे नज़र आता है वन पेज के अंदर, जो कि काफ़ी ज़्यादा सही है। जबकि यहाँ पे थोड़ा डिफरेंट आपको देखने को मिलता है मोर के अंदर और यहाँ पे एडवांस के अंदर। तो सेटिंग तो एक ही है दोनों के अंदर, बस थोड़ा सा नेम वगैरह इधर का उधर, उधर का इधर है जो किया गया है। सुपर सेविंग मोड आपको देखने को मिल जाता है, बाकी यहाँ पे ऐप्स मैनेजमेंट वगैरह देखने को मिल जाता है, और यहाँ पे सेविंग मोड आपको देखने को मिलता है। और यहाँ पे पावर सेविंग, जहाँ पे कई सारे एप्लीकेशन जो अभी रन कर रहे हैं उसे डिसेबल कर देगा, ताकि आपका जो पावर सेविंग अच्छा खासा है जो हो सके। तो यहाँ पे जो 3.0 का Battery प्रोफाइल है ये थोड़ा सा बेटर हो चुका है पहले वाले के कंपैरिजन में। वहीं पे अगर हम ऐप्स मैनेजमेंट की बात करते हैं दोनों के अंदर, तो आप देखोगे ऐप मैनेजमेंट में यहाँ पे ऐप मैनेजमेंट दिखाई देता है और यहाँ पे ऐप्स लिस्ट देखने को मिलता है, जो कि दोनों सेम है, बस नेम चेंज कर दिया गया है। डिफ़ॉल्ट ऐप्स में आप देख सकते हो इसका फ़ॉन्ट थोड़ा बड़ा हो चुका है Android 12 का और यहाँ पे थोड़ा सा हमें स्मॉल देखने को मिलता है। स्पेशल ऐप्स एक्सेस भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है, जहाँ पे ये थोड़ा नीचे की ओर दिखाई देता है और सभी में सेम चीज़ें हैं, बस ये थोड़ा सा आपको फैला हुआ दिखाई देता है, थोड़ा ज़्यादा एरिया कवर कर रहा है और ये थोड़ा कम एरिया यहाँ पे कवर कर रहा है। रिकवर अनइंस्टॉल सिस्टम ऐप्स यहाँ पे भी देखने को मिलता है और यहाँ पे भी देखने को मिलता है। जो आप एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल वगैरह कर देते हो उसे वापस यहाँ से रीइंस्टॉल कर सकते हो, जो कि इस फ़ोन में मैंने अभी तक नहीं किया इसलिए नज़र नहीं आ रहा। बट आप नोटिस करोगे कि यहाँ पे आइकन थोड़े बड़े बड़े देखने को मिलते हैं। यहाँ पे आपको ऐप क्लोनर भी देखने को मिल जाता है और यहाँ पे भी आपको देखने को मिल जाएगा ऐप क्लोनर, जो कि थोड़ा सा ऊपर और नीचे किया गया है। फिर से यहाँ पे लुक में आपको हल्का सा चेंज दिखाई देता है, जहाँ पे एडवांस सेटिंग भी दिया गया है रीसेट करने का, जबकि यहाँ पे एडवांस सेटिंग रीसेट का नहीं है। और ये लिस्ट ऊपर की ओर है और इसका लिस्ट आपको नीचे की ओर देखने को मिलता है। यहाँ पे ऑटो लॉन्च ऐप है और यहाँ पे आपको देखने को मिलता है ऑटो लॉन्च ओनली, क्योंकि ऐप तो है ही, बाकी यहाँ पे आप मैनेज कर सकते हो, दोनों का सेटिंग सबको सेम है, बस हल्का फुल्का रीडिजाइन वगैरह है जो किया गया है, थोड़ा ऊपर थोड़ा नीचे थोड़ा दूर कहीं थोड़ा पास, कुछ इस तरीके से। और यहाँ पे आपको सजेस्टेड देखने को मिलता है ऐप लॉक का सेटिंग, जबकि यहाँ पे कुछ ऐसा दिखाई नहीं देता। 3.0 के अंदर आपको दिखाई देता है पासवर्ड एंड सिक्योरिटी, जबकि यहाँ पे पासवर्ड एंड बायोमेट्रिक देखने को मिलता है, जो कि बिल्कुल ही सिंपल तरीके से नजर आता है। जबकि यहाँ पे इसे रीडिजाइन कर दिया गया है, नया लुक दे दिया गया है, फेस अनलॉक, फिंगरप्रिंट और बाकी अदर चीज़ों का। जहाँ पे सिस्टम सिक्योरिटी पे टैप करने के बाद वही ओल्ड लुक टाइप का आपको बाकी अदर फीचर्स देखने को मिल जाता है, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा सही लगता है। जबकि यहाँ पे आप देख सकते हो ऐप्स लॉक और प्राइवेट और की स्पेस यहाँ पे आपको दिखाई देता है, जो कि काफ़ी सही तरीके से नज़र आता है। बट ये लुक मुझे थोड़ा सा ज़्यादा ब्यूटीफुल यहाँ पे लगा है। और मैनेज पासवर्ड वगैरह भी यहाँ पे आपको देखने को मिलता है, जो कि यहाँ पे कुछ अलग तरीके से नज़र आता है। साउंड एंड वाइब्रेट की बात करें तो यहाँ पे अगर हम इसके अंदर इन करेंगे तो आप देखोगे डी एन डी सबसे टॉप पे आ चुका है। उसके बाद यहाँ पे साइलेंट मोड वगैरह है और सेम चीज़ें यहाँ पे भी देखने को मिलता है और साउंड मोड वगैरह देखने को मिलता है। दोनों के आइकन में हल्का सा आपको चेंज नज़र आ रहा होगा। सिम वन एंड सिम टू का यहाँ पे साउंड चेंज करने का ऑप्शन आपको मिल जाता है, यानी रिंगटोन्स वगैरह का। और यहाँ पे वाइब्रेट कंट्रोल करने का ऑप्शन मिलता है, कितना ज़्यादा वो होना चाहिए डीप टाइप से वाइब्रेट वो आप कंट्रोल कर सकते हो। हैप्टिक और टोन्स वगैरह भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे भी कुछ अलग तरीके से दिखाई देता है, जो कि अलग अलग तरीके से आप मैनेज कर पाओगे। डॉल्बी की बात करें तो डॉल्बी दोनों में थोड़ा अलग हो चुका है, क्योंकि ये थोड़ा ओल्ड लुक का था और ये थोड़ा नया लुक का है। और ये जो लुक दिखाई दे रहा है ना, ये आपका डिवाइस के अनुसार भी डिपेंड करता है, क्योंकि इसमें जो 3.0 आया है उसमें सेम इस तरीके से लुक देखने को मिलेगा, लेकिन अभी जो 2.0 है उसमें आप देख सकते हो किस तरीके से हमें यहाँ पे देखने को मिलता है। तो Ui के अंदर काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पे चेंज कर दिया गया है। बाकी यहाँ पे अदर सेटिंग दिखाई देता है और यहाँ पे एडवांस सेटिंग देखने को मिलता है। दोनों में सेम चीज़ें है, बस यहाँ पे एक आपको एक्स्ट्रा ऑप्शन दिखाई देता है वॉल्यूम बटन फंक्शन का, जिसमें आप मीडिया या रिंगटोन को कंट्रोल कर सकते हो, जबकि यहाँ पे डिफॉल्ट होता है। तो साउंड की बात कर ही रहे हैं तो अगर वॉल्यूम स्लाइडर की बात करें तो दोनों में काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे चेंज देखने को मिलता है। और यहाँ पे Animation है ना भाई, पहले से और ज़्यादा मॉडिफाइड और रिफाइन हो चुका है, जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगा। और ये लुक काफ़ी नया और रिफ्रेशिंग टाइप का नज़र आता है, जहाँ पे एक सेटिंग का आइकन भी है।
अब हम आ चुके हैं होम स्क्रीन पे, तो थोड़ा बहुत होम स्क्रीन के कस्टमाइजेशन की बात करते हैं। अगर हम दोनों के ऐप ड्रॉअर को ओपन करते हैं तो आप नोटिस करोगे कि इसका ऐप ड्रॉअर थोड़ा सा आपको फ्री रूप से दिखाई दे रहा होगा कि काफ़ी स्पेस है हर एक ऐप के बीच में, जबकि यहाँ पे मुझे थोड़ा ज़्यादा कस्टमाइज देखने को मिला है और ये अपडेट करने के बाद मुझे नोटिस हुआ तो ये थोड़ा सा और एडजस्ट होने की ज़रूरत है। और यहाँ पे आपको इधर ए बी सी डी देखने को मिलता है, जबकि यहाँ पे लाइनिंग आपको दिखाई देता है कुछ इस तरीके से। तो आप यहाँ से कुछ इस पर टैप करके और इस तरीके से आप कंट्रोल कर सकते हो, सर्च कर सकते हो अपने एप्लीकेशन को, जो कि काफ़ी ज़्यादा सही है और ये भी ऑप्टिमाइज किया गया है। अगर यहाँ पे कुछ इस तरीके से पिन करें तो इस तरीके से आपको नोटिफिकेशन एडिटेड वगैरह का ऑप्शन देखने को मिलता है और इसका थोड़ा अलग दिखाई देता है। दोनों काफ़ी अच्छा है, लेकिन ये जो लास्ट और लेटेस्ट वाला ऑप्टिमाइजेशन है ये मुझे थोड़ा सा बेटर लगा है और यहाँ पे इसका भी लुक काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। और इसके साथ कई सारे नए वॉलपेपर ऐड किए गए हैं, जबकि इनमें आपको पहले वाले वॉलपेपर ही मिलते हैं और थोड़े ओल्ड भी वॉलपेपर हैं। तो वॉलपेपर कलेक्शन में थोड़ा सा अपग्रेड हुआ है। लाइव वॉलपेपर की बात करें तो दोनों में सेम आपको देखने को मिलता है, बस लुक में यहाँ पे बदलाव कर दिया गया है। बाकी मोड पे टैप करके तो हम गैलरी में जा ही सकते हैं और वहाँ से और DOWNLOAD वगैरह है जो कर ही सकते हैं। उसके बाद अगर हम आइकन की बात करें तो आइकन का जो कस्टमाइजेशन है काफ़ी हद तक सेम है, बस ई वाई चेंज हो चुका है, पूरा वाइट पेज है और ये दो रंग का पेज आपको देखने को मिलता है। यहाँ से आप इसे भी ऑन करके थोड़ा सा कस्टम कर सकते हो, जो कि आप देख सकते हो दोनों में आपको दिखाई देता है। और यहाँ से आप उसे सेव Design वगैरह भी है जो बदल सकते हो इस कस्टम पे टैप करने के बाद। और यहाँ पे बाकी जो कस्टमाइजेशन है दोनों में करीब करीब सेम देखने को मिलता है, बस यूजर इंटरफेस में थोड़ा सा बदलाव आपको यहाँ पे नज़र आता है। फिर से अगर लेआउट की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो लेआउट का प्रीव्यू किस तरीके से आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पे डायरेक्ट आप एडजस्ट कर सकते हो, तो आपके यहाँ पे फोल्डर दे दिया गया है हर एक टाइप का, आपको यहाँ पे मैनुअल एडजस्ट करने की जरूरत नहीं है, बस सेलेक्ट करने की जरूरत है। तो ये भी अच्छा है और ये भी अपनी अपनी जगह पे अच्छा है, बट ये थोड़ा नया लुक है और ये थोड़ा सा ओल्ड लुक अब आप इसे कह सकते हो। इसे स्लाइड करने के बाद अलग सा ऑप्शन आता है और इसे आप कुछ इस तरीके से स्लाइड कर सकते हो, जहाँ पे आपको icon, layout, transition and more देखने को मिलता है, जिससे डायरेक्ट इसका जो होम सेटिंग ओपन हो जाएगा, जहाँ पे काफ़ी कुछ चीज़ें आप चेंज कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पे रो एंड कॉलम आपको कुछ इस तरीके से दिखाई देता है और इसके अगर हम रो एंड कॉलम की बात करें तो ये कुछ इस तरीके से हमारा ओपन हो जाता है। तो करीब करीब यहाँ पे सेटिंग एक जैसा ही है, बस थोड़ा बहुत है जो ऊपर नीचे आपको देखने को मिलता है और कुछ कुछ चीज़ों के नाम को है जो बदल दिया गया है। जैसे कि यहाँ पे ग्लांस फॉर रियलमी है और यहाँ पे लॉक स्क्रीन मैगजीन हो चुका है, तो ये भी नाम आपको चेंज दिखाई देता है और ये पर्सनली मैं यूज नहीं करता, मुझे पसंद नहीं आता, लेकिन इसमें भी अपडेट है तो आप चाहो तो इसे यूज करते हो तो यूज कर सकते हो। बाकी यहाँ पे रिसेंट टास्क मैनेजर देखने को मिलता है और यहाँ पे ऑलवेज ऑन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो दोनों अलग अलग तरीके से काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पे शो हो रहा है, तो आप इसे भी कस्टमाइज कर पाओगे। यहाँ पे काफ़ी अच्छा चेंज आपको गैलरी के अंदर देखने को मिल जाएगा, क्योंकि जो रियलमी का ओल्ड गैलरी है वो मुझे पसंद नहीं आता है और मुझे पता है कि बहुत सारे यूजर्स को भी पसंद नहीं आता होगा।
क्योंकि जब भी हम कोई फ़ोटो क्लिक करते हैं ना तो सबसे लास्ट में चला जाता है और जो लास्ट वाले फ़ोटो है सबसे टॉप पे रहते हैं। बट यहाँ पे नए गैलरी के अंदर इसे फिक्स कर दिया गया है और जैसे आप फर्स्ट टाइम गैलरी को ओपन करोगे इस तरीके से ऑप्शन आएगा कि आप नए वाले को सबसे ऊपर रखना चाहते हो या फिर सबसे नीचे रखना चाहते हो, तो इसे सेलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद आपका जितना भी नया फोटो होगा ना वो सब कुछ आपको टॉप पे देखने को मिलेगा। जैसे कि अभी मैंने स्क्रीनशॉट क्लिक किया, ये सबसे टॉप पे हमें देखने को मिलेगा कुछ देर के अंदर ही। देख सकते हो यहाँ पे आ चुका है, जबकि इसका सबसे लास्ट में जाता है और ये मुझे सबसे बेकार लगा था, इसलिए मैं हमेशा थर्ड पार्टी गैलरी यूज करता था। तो आप देख सकते हो यहाँ पे लास्ट में आ चुका है। तो ये चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। साथ साथ यहाँ पे एल्बम देखने को मिलता है जो कि नीचे आ चुका है और इसका एल्बम ऊपर था, जहाँ पे डिलीट का ऑप्शन दिखाई देता है और इसका थोड़ा अलग तरीके से दिखाई देता है, जहाँ पे वीडियो रॉ और बाकी ब्रस्ट और बाकी अदर ऑप्शन दिखाई देगा। एक्सप्लोर के अंदर ये खुद से कुछ मेमोरीज वगैरह क्रिएट कर देता है जो कि देखने में काफ़ी अच्छा लगता है और गैलरी का लुक काफ़ी ज़्यादा बेटर हो जाता है, जबकि यहाँ पे एक्सप्लोर में ज़्यादा कुछ हमें दिखाई नहीं देता। वहीं पे कैमरे की बात करें तो कैमरे के अंदर भी ह्यूज चेंज कर दिया गया है, जहाँ पे आप देख सकते हो one X, point six X और यहाँ पे टू एक्स वगैरह और फाइव एक्स वगैरह में आपको डॉट डॉट दिखाई दे रहा है, जबकि यहाँ पे थोड़ा सा चेंज कर दिया गया है और एक नया डिजाइन आपको देखने को मिलता है। बाकी यहाँ पे एच डी आर नॉर्मल देखने को मिल रहा है, जबकि एच डी आर कौन सा एक्शन ऑन है, ऑटो वगैरह की क्या, वो चीज़ें यहाँ पे नज़र आती है, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। तो इस तरीके से ये हमें दिखाई देता है। बाकी अगर हम यहाँ पे सेटिंग का आइकन है और यहाँ पे ट्रिपल डॉट कर दिया गया है, जिस पर टैप करने के बाद बाकी अदर ऑप्शन यहाँ पे आ जाते हैं और यहाँ पे हमें स्वाइप डाउन करना पड़ता है, तब जाके कुछ एक्स्ट्रा ऑप्शन आते हैं। बाकी यहाँ पे आप नोटिस करोगे कि ये फ्लिप करने का ऑप्शन चेंज हो चुका है, जो कि थ्री पॉइंट ओ में ऐसा है और ओल्ड वाला हमें ऐसा देखने को मिलता था। यहाँ पे आपको एक फेस का डिजाइन देखने को मिलता है आइकन के रूप में और यहाँ पे मैजिक स्टिक लगा दिया गया है, जो कि ये भी देखने में हमें काफ़ी सही दिखाई देता है और ये थोड़ा नया हो चुका है। बाकी अगर हम पोर्ट्रेट की ओर आते हैं तो यहाँ पे अगर हम पोर्ट्रेट के स्केल को सिलेक्ट करें तो कुछ इस तरीके से स्केल देखने को मिलता है और इसके अगर हम पोर्ट्रेट को सिलेक्ट करें तो एक नॉर्मल सा लाइनिंग आ जाता है जिसे मैं जितना चाहे उतना बढ़ा सकते हैं। बट यहाँ पे ये थोड़ा मुझे बेटर लगा है और इसे बढ़ाते समय आपको हैप्टिक फीड होता है, तो ये जो हैप्टिक फील है ना काफ़ी अच्छा है और हर एक जगह एडजस्ट हो गया है अपने अपने तरीके से। और मोर में आप देख सकते हो कितना अच्छा रिफाइन दिखाई दे रहा है, जबकि ये मुझे उतना अच्छा खास लगता नहीं था और ये थोड़ा ब्यूटीफुल हो चुका है। उसके बाद यहाँ पे आपको फ़ोटो के बाद देखने को मिलता है वीडियो का ऑप्शन, जहाँ पे भी आप देख पाओगे कि यहाँ पे आपको 4K को चेंज करने का ऑप्शन मिल जाता है। उसके बाद अगर हम यहाँ पे सेलेक्ट करें तो thirty F P S, sixty F P S control करने का ऑप्शन मिलता है, जबकि ओल्ड वाले के अंदर हमें सेटिंग के अंदर इन करना पड़ता है और चेंज करना पड़ता है thirty, forty, sixty, four P जो भी हो। तो सेटिंग में इन करे बिना यहाँ पे आप चेंज कर पाओगे जैसे update होगा तो। और एक यहाँ पे स्ट्रीट मोड का नया ऑप्शन आ चुका है, तो ये तो भाई डिवाइस के अनुसार होगा, आपका डिवाइस अगर ऑफिशियली सपोर्ट करता है तो update में मिल जाएगा, अदरवाइज नहीं मिलेगा। बाकी नाइट मोड वगैरह में जो एआई और प्रो मोड वगैरह है ना, ये भी डिवाइस के अनुसार होगा, तो ये तो भाई डिपेंड करेगा आपके डिवाइस के अनुसार, किसी में देखने को मिलेगा किसी में नहीं। लेकिन अक्सर बहुत सारे यूजर्स क्वेश्चन करते हैं कि क्या हमें यहाँ पे रियलमी का डायलर देखने को मिलेगा, तो जी नहीं, आपको रियलमी का डायलर कभी देखने को नहीं मिलेगा अगर आपके फ़ोन के साथ बाय डिफ़ॉल्ट गूगल का डायलर आया हुआ है तो।
क्योंकि ये रिप्लेस नहीं होने वाला और ना ही मैसेजिंग ऐप वगैरह। तो इसके लिए कभी क्वेश्चन मत करना कि आएगा कि नहीं आएगा, नहीं आने वाला, सिंपल सी बात है। अब आगे सेटिंग की ओर बढ़ने से पहले हम थोड़ा सा गेमिंग मोड के ऊपर नजर डाल लेते हैं कि गेमिंग मोड में कितना ज़्यादा लुक में बदलाव दिखाई देता है। दोनों में मैंने गेम को ऑन कर दिया, इसका पॉपअप ऊपर से आ रहा है, जबकि 2.0 का पॉपअप नीचे से हमें देखने को मिलता है। ये भाई इस तरीके से साइन कर रहा है कि मुझे बाहर निकालो, बाहर निकालो, और इसका भी यहाँ पे देखने को मिलता है। और दोनों के लुक में आप देख सकते हो किस तरीके से चेंज दिखाई दे रहा है। ये थोड़ा ज़्यादा एरिया कवर कर रहा है, काफ़ी कम कवर कर रहा है। और यहाँ पे कुछ इस तरीके से स्लाइडिंग दिया गया है, जबकि यहाँ पे ओनली ऑन दो स्लाइड आपको देखने को मिलता है, वो भी ऊपर का ना कि नीचे का। और ब्राइटनेस स्लाइडर इस साइड में है और नए वाले में ब्राइटनेस स्लाइडर नीचे की ओर आ चुका है। यहाँ पे सी पी यू, जी पी यू और एफ पी एस दिखाई देता है, जबकि यहाँ पे टाइमिंग देखने को मिलता है, टेम्परेचर और Battery वगैरह दिखाई देता है। यहाँ पे गेमिंग फोकस मोड आपको देखने को मिलता है, जिसे ऑन करते ही बाकी सारी चीज़ें आपकी ब्लॉक हो जाएगी, जो कि उसमें भी हमें देखने को मिलता है अलग तरीके से। मैसेंजर का ऑप्शन दिया गया है और यहाँ पे आपको डिस्कार्ड का भी ऑप्शन दे दिया गया है और व्हाट्सएप वगैरह का, जो कि अभी फ़ोन के अंदर इंस्टॉल्ड नहीं है, इसलिए वो आइकन डिसेबल है। स्क्रीन रिकॉर्डिंग है, यहाँ पे सिस्टम स्टेटस है, वॉइस चेंजर भी ऐड हो चुका है, जो कि यूजर्स काफ़ी टाइम से डिमांड कर रहे थे कि कब आएगा, फाइनली आ चुका है, जो कि हमें ओल्ड वाले में देखने को नहीं मिलता था। तो अब आप इसका बेनिफिट ले पाओगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो रिकॉर्डिंग काफ़ी अच्छे तरीके से काम करता है और ये चीज़ें मुझे यहाँ पे काफ़ी सही लगा है। मैं भी ये ऑडियो शायद नॉइज़ कैंसलेशन में चला गया होगा, लेकिन यहाँ पे काम कर रहा है, मैंने रिव्यू दिया था उसमें आप चेक कर लेना। तो ये चीज़ें मुझे यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा सही लगा है और ये जो गेम है स्पेस वगैरह ये काफ़ी परफेक्ट है ओल्ड वाले के कंपैरिजन में। और रही बात क्या 3.0 के साथ 90 एफ पी एस देखने को मिलेगा या नहीं, तो भाई आपका 90 एफ पी एस पहले से इनेबल है तो आपको इसमें इनेबल ही देखने को मिलेगा, लेकिन इनेबल नहीं था जिस डिवाइस के अंदर, इस update में इनेबल नहीं हुआ है, तो इस update के ऊपर डिपेंड नहीं करता। बट मे बी रियलमी वाले सोचे चाहें तो किसी भी डिवाइस के अंदर 90 एफ पी एस इनेबल कर सकते हैं। और एक सेवन मैक्स के अंदर पहले से इनेबल था, जबकि जी टी न्यू के अंदर इनेबल नहीं था, तो अभी भी इनेबल नहीं है। तो ज़्यादा उम्मीद मत रखना कि 90 एफ पी एस देखने को मिल जाएगा 3.0 के साथ। ये अलग update है तो मे बी बाद में हो सके, बट अभी फ़िलहाल नहीं आया है। तो यहाँ पे आप देखो ये दोनों के स्टेटस बार में कितना ज़्यादा आपको चेंज दिखाई दे रहा है, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। ऊपर का ट्रांसपेरेंट, बाकी नीचे का ट्रांसपेरेंट, और जहाँ पे ऑप्शंस वगैरह है वो वाइट देखने को मिलते हैं, जबकि इसका पूरा पेज वाइट कर दिया गया है, जो कि अच्छा भी है और कुछ लोगों के लिए अच्छा भी नहीं है। मेरी मानो तो मुझे ये थोड़ा ज़्यादा बेटर पसंद था, बट ये भी काफ़ी ज़्यादा सही देखने को मिलता है। बाकी फुल स्लाइड करने के बाद ये पूरा डिस्प्ले कवर कर लेता है, जबकि ये कुछ ऊपर नीचे इस तरीके से देखने को मिलता है। टाइमिंग, प्रोफाइल, एडिट और सेटिंग एक जगह कर दिया गया है, जबकि ये दो ऊपर है और बाकी नीचे देखने को मिलता है। जो भी मीडिया वगैरह आप यूज करोगे वो यहाँ पे देखने को मिलेगा, ब्लूटूथ वगैरह, स्पीकर वगैरह, जो कि आप कस्टमाइज कर सकते हो। यहाँ पे अगर हम इस पर टैप करें तो ये कुछ इस तरीके से ओपन हो जाता है और यहाँ पे कुछ अलग तरीके से ये ओपन होता है। बाकी यहाँ पे बैक की ओर चलते हैं और मोबाइल डेटा की ओर जाएँ तो यहाँ पे सिम वन, सिम टू दोनों देखने को मिल जाएगा सिलेक्ट करने का, जबकि इसमें I think SIM one and SIM two switch करने का ऑप्शन अलग से हमें देखने को मिलता था।
बाकी यहाँ पे हॉटस्पॉट हमारा ऑन होता है नॉर्मली, लेकिन सेटिंग ऑन नहीं होता, जबकि यहाँ पे आपका डायरेक्ट सेटिंग ऑन हो जाएगा, जहाँ पे पासवर्ड वगैरह और कितने डिवाइसेस कनेक्टेड वगैरह हैं वो सब कुछ यहाँ पे नज़र आ जाएगा। तो यहाँ पे एक GT मोड है क्योंकि ये GT डिवाइस है, तो जिसमें GT सपोर्टेड हो वहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलेगा। ये Realme UI 3.0 की तरफ से नहीं है। यहाँ पे आप देखोगे ब्राइटनेस स्लाइडर का जो ऑटो ब्राइटनेस बटन है, दोनों में हल्का सा आपको डिफरेंट दिखाई दे रहा होगा और यहाँ पे भी आपको डिफरेंट दिखाई दे रहा होगा। तो इसमें भी हल्का फुल्का चेंजिंग किया गया है और पूरा तो लुक बदल दिया गया है। अगर हम प्राइवेसी की बात करें तो Android 12 में प्राइवेसी का काफ़ी ज़्यादा ध्यान रखा गया है, जिसकी वजह से आपको यहाँ पे Camera और माइक्रोफोन ब्लॉक करने का ऑप्शन मिलता था जो कि पहले नहीं था। तो यहाँ पे आपको normal apps lock, hide, kid space और क्लोन वगैरह ऑप्शन देखने को मिलते हैं प्राइवेसी के नाम पे, जबकि यहाँ पे Camera ब्लॉक वगैरह दिया गया है, apps lock, private system cloner, hide apps वगैरह सब कुछ देखने को मिलता है। बट इसे चार नए लुक दे दिए गए हैं जो कि ओल्ड में नहीं था, तो ये काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पे ऑप्शन दिखाई देता है। यहाँ पे एडवांस सबसे लास्ट में है और यहाँ पे एडवांस सेकंड लास्ट पे है, जहाँ पे बाकी अदर गूगल वाले फीचर्स आपको देखने को मिल जाते हैं। तो ये मुझे थोड़ा सा ज़्यादा बेटर लगा है, जहाँ पे प्राइवेसी डैशबोर्ड वगैरह दिया गया है जो कि Android 12 का फीचर्स है, जो कि यहाँ पे 11 है तो वो देखने को नहीं मिलता। ब्राइटनेस स्लाइडर की ओर नजर डालते हैं तो यहाँ पे आप देखोगे इसमें थोड़ा आपको देखने को मिलता है डार्क मोड का प्रीव्यू थोड़ा अलग था और ये मुझे थोड़ा ज़्यादा अट्रैक्टिव लगा है। और अगर हम दोनों के डार्क मोड को इनेबल कर दें तो आप देख सकते हो यहाँ पे डार्क मोड इनेबल और डिसेबल करने का जो लुक है, बिहेवियर है वो कैसा है और यहाँ पे थोड़ा कैसा देखने को मिलता है। तो दोनों में से ये थोड़ा ज़्यादा फास्ट हो चुका है, जबकि यहाँ पे Animation वगैरह दिखाई देता है। Dark mode setting, dark mode setting दोनों काफ़ी अच्छे तरीके से नज़र आ रहा है और यहाँ पे करीब करीब सब कुछ सेम देखने को मिल जाता है। तो यहाँ से आप डार्क मोड को एडजस्ट कर सकते हो जो भी आपको डार्क मोड ज़्यादा पसंद आता है। बाकी यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा ऑप्शन देखने को मिलते हैं, वीडियो इमेज इन्हेंसर, कलर वगैरह इन्हेंसर। तो ये तो आपके डिवाइस के ऊपर सपोर्ट करेगा, अगर आपका नॉर्मल डिवाइस है तो ये फीचर्स देखने को नहीं मिलेगा, जैसे कि यहाँ पे ज़्यादा कुछ नहीं दिया गया। तो ये डिवाइस के अनुसार चेंज होता है। तो Realme UI के update के ऊपर ब्लेम मत करना कि मेरे में क्यों नहीं दिया गया है, ये डिवाइस सपोर्टेड है ना कि OTA update supported है। बाकी यहाँ पे आपको जो रिफ्रेश रेट वगैरह के ऑप्शन है ना वो भी देखने को मिल जाते हैं, तो जो आपको रखना है वो आप यहाँ पे रख सकते हो। अब सबसे मोस्ट ब्यूटीफुल पार्ट है इस update का, वो है पर्सनलाइजेशन, जो कि आप देख पाओगे किस तरीके से हमें साइड बाय साइड देखने को मिलता है। ये थोड़ा ज़्यादा कॉम्पैक्ट और काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे अजीब सा मुझे लगता है, जबकि यहाँ पे ये थोड़ा ज़्यादा ब्यूटीफुल हो चुका है। जहाँ पे डायरेक्ट थीम का ऑप्शन है जो कि थीम स्टोर को ओपन कर देता है, जहाँ पे आप थीम्स वगैरह चेंज कर सकते हो। यहाँ पे वॉलपेपर पे लेके जाएगा, यहाँ पे ऑलवेज ऑन के ऊपर लेके जाएगा। और यहाँ पे भी सेम चीज़ है, ये वॉलपेपर कलेक्शन के ऊपर लेके जाता है जिसका लुक चेंज हो चुका है, और ये है ऑलवेज ऑन। और ऑलवेज ऑन है 3.0 के अंदर काफ़ी ज़्यादा रिफाइन हो चुका है और काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे ब्यूटीफुल हो चुका है, जो कि आप यहाँ पे अलग अलग तरीके से कस्टम कर सकते हो और इसके बारे में तो आपको यहाँ पे पता ही है। तो ये वाला जो नया लुक है ना, ये मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया है। उसके बाद आइकन स्टाइल वगैरह चेंज कर सकते हैं, जो कि मैंने पहले ही दिखा दिया है, सेम टू सेम देखने को मिलता है। उसके बाद यहाँ पे क्विक सेटिंग आपको देखने को मिलता है और इसका जो क्विक सेटिंग है भाई ये थोड़ा अलग तरीके से है। यहाँ पे लेआउट दिया गया है और यहाँ पे फिंगरप्रिंट Animation दिया गया है।
उसके बाद यहाँ पे आपको कलर्स के ऑप्शन देखने को मिलता है और यहाँ पे कलर्स का। तो Android 12 का जो सिस्टम कलर का फीचर्स है ना कि वॉलपेपर से कलर पिक करता है, वो चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। तो जो भी वॉलपेपर यूज कर रहे हो ना उसका कलर आप खुद से मैनुअल पिक कर सकते हो, जबकि ओल्ड में हमें खुद से क्रिएट करना पड़ता था, अलग अलग सेलेक्ट करना पड़ता था। बट यहाँ पे भाई ये मुझे काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन लगा है, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। तो इस तरीके से जो भी कलर यहाँ पे आपको अच्छा लगता है वो सिलेक्ट करो, ओके कर दो, या फिर रैंडम कलर भी ले सकते हो, या फिर जो कुछ कलर ये सिस्टम खुद ने क्रिएट किया है उसे आप पिक कर सकते हो। तो इस तरीके से कलर का फीचर्स है जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे सही लगा है। बट आप बताना कि क्या ये आपको अच्छा लगा या नहीं। उसके बाद यहाँ पे फॉन्ट एंड स्टाइल्स देखने को मिलता है, जो कि यहाँ पे भी आपको देखने को मिल जाएगा, जिसमें ज़्यादा कुछ चेंज नहीं है। और एज लाइट की बात करें तो एज लाइट भी पहले से थोड़ा ज़्यादा ब्यूटीफुल हो चुका है, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो किस तरीके से हमें देखने को मिलता है दोनों डिवाइसेज के अंदर। यहाँ पे आपको प्रीव्यू के रूप में नज़र आता है, जबकि यहाँ पे पूरा सिस्टम के अंदर ही दिखाई देता है। और यहाँ पे आप नोटिस करोगे जो एज लाइट निकल रहा है ना, ये पूरे चारों साइड जाता है, जबकि जो 3.0 है सिर्फ और सिर्फ साइड बाय साइड ही हमें देखने को मिलता है। तो पूरा अगर डिस्प्ले पे होता चारों साइड में तो ज़्यादा ब्यूटीफुल होता है, जो कि पहले था, बट यहाँ पे नोटिस नहीं हो रहा। तो ये छोटी सी मैं कहूँगा कि कमी यहाँ पे हमें देखने को मिलती है। उसके बाद अगर हम यहाँ पे सिम एंड नेटवर्क के ऊपर जाते हैं, जो कि यहाँ पे सिम एंड मोबाइल डेटा है, जो कि वाईफाई के नीचे आ चुका है, जबकि ये सबसे टॉप पे था पहले। तो यहाँ पे आप देखोगे कि यहाँ पे कुछ इस तरीके से टाइल्स बन चुका है, जबकि यहाँ पे थोड़ा ओल्ड लुक में देखने को मिलता था। बाकी यहाँ पे आपको और रोमिंग देखने को मिलता है, और यहाँ पे भी यहाँ पे एडवांस सेटिंग है और यहाँ पे भी एडवांस सेटिंग है। बाकी यहाँ पे टैप करके आप सिम के सेटिंग के अंदर इन कर सकते हो, जो भी कस्टमाइजेशन करना है वो चीज़ आप कर सकते हो, जो कि बिल्कुल ही हमें सेम देखने को मिलता है। अभी कई सारे छोटे मोटे चीज़ें यहाँ पे रह गई है, जो कि मैं आपको दिखाने वाला हूँ। I think bore हो गए हो गए तो थोड़ा सा इंटरवल के लिए वीडियो रोक दो, जाओ फ्रेश फ्रेश होके आओ, फिर यहाँ पे फिल्म को स्टार्ट करते हैं। और अभी तक लाइक नहीं किया है लाइक कर देना और सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करना भाई। काफ़ी मेहनत लगने वाली है और काफ़ी ज़्यादा डेटा लगने वाला है और काफ़ी ज़्यादा एडिटिंग इस वीडियो को कंप्लीट करने में, क्योंकि काफ़ी लॉन्गर होगा। यहाँ पे हमें 3.0 के अंदर एक नया सेटिंग देखने को मिलता है, जो कि स्पेशल फीचर्स के नाम से है, जिसमें काफ़ी कुछ ऐड किया गया है, जो कि हमारा फ्लेक्सिबल विंडो है, जो कि आप पहले फ्लोटिंग विंडो के नाम से जानते थे, जो कि यहाँ पे था हमें 2.0 के अंदर, जो कि अब यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। तो यहाँ पे भी थोड़ा सा इसे जो चेंज कर दिया गया है, जो कि देखने में काफ़ी सही लगता है और काफ़ी अच्छे तरीके से काम करता है। और यहाँ पे एक क्विक लॉन्च आपको ऑप्शन देखने को मिलता है, जिनका फिंगरप्रिंट ऑन स्क्रीन है वहाँ पे ही आप यूज कर सकते हो। जब भी आप इसे अनलॉक करोगे कुछ इस तरीके से प्रेस करके, तो अगर आप लॉन्ग प्रेस करते हो तो यहाँ पे कई एप्लीकेशन आ जाएंगे, जो कि आप चेंज करके डायरेक्टली एक्सेस कर सकते हो कुछ इस तरीके से। तो ये भी चीज़ें काफ़ी अच्छे तरीके से काम करता है। और ये हमारा स्मार्ट साइड बार यानी स्लाइड बार आप कह लो या साइड बार कह लो, जिसका जो Ui है वो बिल्कुल ही चेंज कर दिया गया है, जो कि आप देख सकते हो पहले बिल्कुल ही सीधा देखने को मिलता था, ये अब कुछ इस तरीके से हो चुका है। आप 2.0 के अंदर भी ये चीज़ों को एक्सेस कर सकते हो, जो कि मैंने एक सिस्टम ऐप update वाले वीडियो में बता रखा है, आप चेक कर लेना। यहाँ पे प्लस पे टैप करें तो सारे सिस्टम के ऐप्स नज़र आ जाएंगे, और यहाँ पे एडिट पे टैप करें तो इसका भी आपको सिस्टम का ऐप्स देखने को मिलेगा।
जो कि ये थोड़ा ज़्यादा एरिया ले रहा है और ये थोड़ा कम एरिया ले रहा है और ये मुझे थोड़ा ज़्यादा स्मूदर लगा है और थोड़ा बेटर लुक में नज़र आया है। तो दोनों अपनी अपनी जगह काफ़ी ज़्यादा सही है, बस थोड़ा सा मॉडिफाइड और रिफाइंड वगैरह है जो किया गया है, यानी साफ़ सुथरा कर दिया गया है। बाकी यहाँ पे आपको सिंपल मोड देखने को मिलता है, जो कि ईजी यूज में काफ़ी ज़्यादा काम आने वाला है। और इसके अगर सिंपल मोड की बात करें तो यहाँ पे मैं डायरेक्ट सर्च ही कर लेता हूँ सिंपल मोड वगैरह। तो आप देख सकते हो इसका कुछ इस तरीके से हमें प्रीव्यू वगैरह देखने को मिलता है, जहाँ पे सिंपल मोड, स्टैंडर्ड और ड्रॉर वगैरह दिखाई देता है। उसके बाद यहाँ पे आपको दिखाई देता है किड स्पेस वगैरह, जो कि आप ड्यूरेशन वगैरह सेट कर सकते हो, कितने एप्लीकेशन एक्सेस होने चाहिए, वो सारी चीज़ें आप करके यहाँ पे ऑन कर सकते हो। तो ये सब कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिलता है इसके स्पेशल फीचर्स के अंदर। और इसका जो वन हंड्रेड मोड है ना, ये बिल्कुल ही स्टॉक जो Android 12 आया था सेम उसी तरीके से आता है और हमारे सिस्टम नेविगेशन बार पे है जो काम करता है। इस तरीके से आप अप कर सकते हो और यहाँ से स्लाइड कर सकते हो, बिल्कुल ये स्मूथ तरीके से यहाँ पे रिस्पॉन्स देता है और ये मुझे काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन लगा है। यहाँ पे मैं दो एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूँ और जैसे मैं ओपन करके यहाँ पे इसे स्वाइप अप करूँ जो कि थ्री पॉइंट ओ के अंदर है, तो नीचे दो ऑप्शन देखने को मिलते हैं, जो कि एक हमारा है मिनी विंडो का और दूसरा है जो हमारा फ्लोटिंग विंडो का, जो कि आप देख सकते हो फ्लोटिंग विंडो यहाँ पे आ चुका है, जो कि कुछ इस तरीके से यहाँ पे ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इसे स्मॉल लार्ज करने का और यहाँ पे कट करने का। जबकि इसे अगर मैं स्वाइप अप करूँ तो डायरेक्ट फ्लोटिंग विंडो हमें ऊपर की ओर ही देखने को मिलता है, जहाँ पर ले जाके इसे रिलीज कर देना है। उसके बाद हम इसे कहीं पे भी है जो मूव कर सकते हैं और अगर हम इसे कॉर्नर को पकड़े तो इस तरीके से हम इसे थोड़ा बड़ा भी कर सकते हैं, जहाँ पे आपको कॉर्नर पे कट का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा और फुल स्क्रीन यहाँ पे ऑन करने का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। तो दोनों में थोड़ा बहुत इनेबल और डिसेबल किया गया है और यहाँ पे आप देख सकते हो मिनी विंडो आ चुका है, जो कि डायरेक्टली स्मॉल चला जाता है और मिनी विंडो एक फ्लोटिंग विंडो का है दूसरा रूप है, बस यहाँ पे आपका जो विंडो है डायरेक्ट स्मॉल हो जाता है। तो मिनी विंडो की खास यहाँ पे ज़रूरत थी नहीं, डायरेक्टली छोटा कर देता है और वो हम ऐसे भी छोटा कर सकते हैं। तो फ्लोटिंग विंडो ही रखा गया है और मिनी विंडो को यहाँ पे हटा दिया गया है, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो साइड बाय साइड। यहाँ पे आप देखोगे कि स्प्लिट स्क्रीन देखने को मिलता है, जहाँ पे ट्रिपल फिंगर को रख के ऊपर की ओर स्वाइप करने के बाद हमारा स्प्लिट स्क्रीन है जो ऑन हो जाता है यहाँ पे, जो कि कुछ इस तरीके से रखने के बाद ये ऑन हो चुका। दूसरा एप्लीकेशन ऑन करेंगे तो दोनों आधा आधा दिखाई देगा। जबकि यहाँ पे अगर मैं रख के कुछ इस तरीके से स्वाइप करूँ तो यहाँ पे भी आपको स्प्लिट स्क्रीन देखने को मिल जाता है। और अगर मैं यहाँ पे रख के थोड़ा लॉन्ग प्रेस कर दूँ और स्वाइप अप करूँ तो यहाँ पे अलग तरीके से सिलेक्ट करने का आपको ऑप्शन मिलता है स्क्रीन शॉट का, जो कि ड्रैग करके आप एडिट कर सकते हो, उसे थोड़ा सा मॉडिफाइड भी कर सकते हो, जैसा आपको यहाँ पे स्क्रीन शॉट रखना है कुछ उस तरीके से। और यहाँ पे एडिट करने का भी ऑप्शन देखने को मिलता है। तो दोनों में कुछ कुछ चीज़ें हैं जो बदल दी गई है और ऑप्टिमाइज कर दी गई है और सब कुछ मैंने यहाँ पे करीब करीब आपको शो कर दिया है। तो भाई वीडियो काफ़ी लंबा हुआ है, क्या ख्याल है आपका इस बारे में? Camera भी ऑफ होने वाला है और इतनी देर से रिकॉर्ड कर रहा है, करीब करीब यहाँ पे 40 मिनट कंप्लीट हो चुका है। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करिएगा और इसी तरह का इंटरेस्टिंग वीडियो रियलमी से चाहिए रिलेटेड अपडेट से रिलेटेड तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, क्योंकि भाई यहाँ पे मेहनत काफ़ी ज़्यादा लगी है। तो उम्मीद करता हूँ कि भाई इसका रिजल्ट भी आप लोग अच्छा दोगे, यानी लाइक करोगे और शेयर करोगे। लेकिन रही बात लास्ट ऑप्शन जो कि हमारा बूट Animation है, क्या इनमें बदलाव आया है या नहीं। तो चलिए इसमें भी देख लेते हैं। और यहाँ पे जो हमारा बूट मेनू है ना, उसमें भी बदलाव देखने को मिलता है, जो कि ये काफ़ी ज़्यादा बीच में कर दिया गया है और ये पहले हमें साइड में देखने को मिलता था। और ये जो इमरजेंसी का आइकन जो नीचे था इसे ऊपर कर दिया गया और रेड कर दिया गया और लॉक नीचे, और इसका जो लॉक है ही नहीं। तो अब रीस्टार्ट करते हैं, जहाँ पे इसे टैप करना होगा और यहाँ पे हमें जो इसे स्लाइड करना होगा। तो यहाँ पे टैप कर दिया और इसे स्लाइड कर दिया। तो यहाँ पे हमारा जो 3.0 है पहले लाइट अप हो चुका है और यहाँ पे लोगो देखने को मिल रहा है। और उसके बाद करीब करीब फाइव सेकेंड बाद हमें जो 2.0 का लाइट अप देखने को मिला है। बूट Animation में कुछ खास चेंज नहीं है, सब कुछ सिमिलर ही देखने को मिल रहा है, बट 3.0 थोड़ा सा ज़्यादा फास्टर लगा है। लेकिन भाई ऑन दोनों करीब करीब एक ही टाइम में हुआ है, तो 2-3 सेकेंड का फ़र्क है, कुछ खास ज़्यादा फ़र्क देखने को नहीं मिलता। तो बस इतना ही सा था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।